जिस दिन हिंदू इस तरह की चीजों में पड़ गया, जिस दिन उसने अपना गुस्सा खोल दिया, उस दिन उन धूर्तों का क्या होगा कि जिस दिन वो सरकार के ऊपर भरोसा छोड़ दिया हिंदू ने, जिस दिन वो मौके पर ही आपको जवाब देना शुरू कर दिया, तो आप हिंदुस्तान तो छोड़िए पाकिस्तान में भी नजर नहीं आएंगे। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel Arvind Kumar official में आप सभी का स्वागत है। 22 जनवरी थी और हम हिंदुओं के लिए बहुत बड़ा दिवस था, बहुत बड़ा दिन था। बहुत से लोगों ने दीपावली मनाई, मैं कहती हूँ बहुत से लोगों ने ही, सभी ने दीपावली मनाई। हर किसी ने अपने घर के आगे दिए लगाए, हर किसी ने पटाखे भी फोड़े। मतलब इतना बड़ा उत्सव मनाया गया जितना शायद जो उस महीने में कार्तिक के मास में दीपावली आती है उसमें भी इतना बड़ा उत्सव नहीं मनाया गया था। हर जगह, हर मार्केट के अंदर भगवे झंडे लहराए गए थे। हर किसी ने अपने घर के बाहर राम नाम के झंडे लगाए हुए थे। मतलब ऐसा दिवस था, ऐसा दिन था कि जिसमें सच में ऐसा लग रहा था कि अब राम राज्य स्थापित हो चुका है, कहीं भी कोई कमी नजर नहीं आ रही थी। लेकिन ऐसे में बहुत सी ऐसी प्लेसेस, बहुत सी ऐसी जगहें भी हैं जहां पर जो उत्पात करने वाले लोग होते हैं, जो हम हिंदुओं से घृणा करते हैं, उन्होंने अपने कारनामे करने थे और किए भी। हम अक्सर देखते हैं कि जितने भी धूर्त लोग होते हैं वो बार बार जब भी रथ यात्राएं निकलती हैं उन पर पत्थरबाजी करते हैं। जब भी कोई ऐसी प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव होता है, जब भी हमारा कोई त्योहार होता है, तो उस पर पत्थरबाजी के साथ साथ कोई ना कोई कलेश करते ही करते हैं। भले वो रथ यात्राओं में आ रहे लोगों पर हमला कर देंगे, उन्हें मारने की कोशिश करेंगे, भले वहां पर चल रही जितनी भी गाड़ियां होती हैं उनको तोड़ने की कोशिश करेंगे, भले वो पत्थरबाजी के अंदाज में आपको रोकने की कोशिश करेंगे, ऐसा वो अवश्य करते हैं। और इस बार भी, इस 22 जनवरी के मौके पर भी उन्होंने ऐसा ही किया। दो ऐसे प्लेसेस है जहां पर ये सब खबरें निकलकर बाहर आई, एक है गुजरात और दूसरा है महाराष्ट्र। गुजरात में तो जो सीन सामने आए उसमें यह दिखाया गया था कि वहां पर पत्थरबाजी की जा रही थी, वहां पर लोगों के ऊपर जो रथ यात्राएं निकाल रहे थे, जो राम नाम का जो नाम ले रहे थे, इस तरीके से उन एक उत्सव मना रहे थे, उनके ऊपर बल्कि महिलाओं ने भी, उनकी जो धूर्त महिलाएं हैं उन्होंने भी पत्थरबाजियां की, लोगों को हर तरीके से घायल करने की कोशिश की। और जो महाराष्ट्र की बात है, वहां पर मीरा रोड पर जो लोग गाड़ियों के अंदर झंडे लगाकर निकाल रहे थे, यात्राएं निकाल रहे थे या अपनी खुशी जाहिर कर रहे थे, उन लोगों के ऊपर लाठियों से, उन लोगों के ऊपर पत्थरों से, हर तरीके से उन्हें रोककर उनकी गाड़ियों के शीशे तोड़े गए। बल्कि उन गाड़ियों के अंदर महिलाएं अगर थी तो उन पर भी हमले किए गए।
बहुत सी ऐसी महिलाएं थी जो घायल भी हुई। इतने में विश्व हिंदू परिषद के जो लोग थे या बजरंग दल के लोग थे वो पहुंच तो गए, लेकिन बहुत से लोग हैं जो घायल भी हो गए। जब इस तरह की हरकतें की जाती हैं, जब इस तरह के, के पत्थरबाजियां की जाती हैं, तो सरकार एक्शन में आती तो जरूर है, परंतु मौके पर नहीं, उससे अगले दिन या उससे कुछ घंटों के बाद। और यहां भी ऐसा ही हुआ। महाराष्ट्र में सरकार एक्शन में जरूर आई है, उन लोगों के घरों पर जहां से पत्थरबाजियां हो रही थी उनको बुलडोजर से ढहाया गया है और 60 से प्लस लोगों को अरेस्ट भी किया गया है, उन पर मुकदमा भी डाला गया है। परंतु मेरा सवाल ये है कि मौके पर ही इस तरह की व्यवस्था क्यों नहीं होती? क्यों हम हमेशा, हम हिंदुओं को इस तरह की रथ यात्राएं निकालते हुए हमेशा हमें जलील होना पड़ता है, हमेशा हमें घायल होना पड़ता है? क्यों हमें उस वक्त कोई ना कोई मौका नहीं दिया जाता कि हम भी उन्हें जवाब दे सकें? मैं मानती हूं कि हिंदू बहुत ही शांत होता है, मैं मानती हूं कि हिंदू बहुत ही शांति प्रिय ढंग से अपने त्योहार में मग्न होता है, वो कभी भी दूसरों पर कटाक्ष नहीं करता, दूसरों को तंग नहीं करता। इवन जब भी उनके त्योहार होते हैं, कभी भी किसी हिंदू ने किसी तरह का कोई भी ऐसा धूर्त कृत्य नहीं किया है। परंतु मुझे डर है जिस दिन हिंदू इस तरह की चीजों में पड़ गया, जिस दिन उसने अपना गुस्सा खोल दिया, उस दिन उन धूर्तों का क्या होगा? हमें उस चीज लम्हे से, उस टाइम से डरना चाहिए या उन धूर्त लोगों को डरना चाहिए कि जिस दिन वो सरकार के ऊपर भरोसा छोड़ दिया हिंदू ने, जिस दिन वो मौके पर ही आपको जवाब देना शुरू कर दिया, तो आप हिंदुस्तान तो छोड़िए पाकिस्तान में भी नजर नहीं आएंगे। इसीलिए अपने धूर्त कृत्यों को बंद कर दीजिए। आप जिस तरह के कार्य करते हैं वो बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर आप बार-बार इस तरह की पत्थरबाजियां करेंगे, हालांकि इस सरकार ने बहुत से ऐसे कड़े नियम बना दिए हैं, बहुत से ऐसे रूल्स बना दिए हैं कि अगर कोई पत्थरबाजी करेगा तो उस पर स्ट्रिक्ट तरीके से एक्शन होगा, परंतु फिर भी कुछ ऐसे जाहिल लोग हैं जो बाज नहीं आते। ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी कम्युनिटी ऐसी है, परंतु उनमें कई ऐसे लोग हैं जो अलगाव तरीके से ये कार्य करते हैं, जो बड़े ही धूर्त हैं, जिनके दिमाग में, जिनके मस्तिष्क में ये बात नहीं बैठती कि कुछ भी कर ले वो, ये है ही हिंदू राष्ट्र और हिंदू राष्ट्र ही रहेगा। आप जिस तरीके से कृत्य करते हैं, आपको यहाँ रहने दिया जा रहा है, शांति प्रिय तरीके से रहिए, लेकिन आप जो कार्य करते हैं हमारे ही धर्म के अंदर बाधाएं बनते हैं, सबसे बड़ा कुकृत्य करते हैं और इसका परिणाम आपको आज नहीं तो कल भुगतना ही होगा। सनातन धर्म की जो महिमा है उसे लोग समझने भी लगे हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत से लोग हैं जो अभी भी सोए हुए हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहीं ना कहीं इस धर्म की महिमा को समझ रहे हैं। वो समझते हैं कि वो उनके पूर्वज भी कहीं ना कहीं सनातन धर्म से ही रिलेटेड थे, या ये कहें सनातन धर्मी ही थे, और इसी वजह से वो घर वापसी भी कर रहे हैं। जो ये बात समझ चुके हैं वो राम को मानते हैं। बहुत से ऐसे मुस्लिम लोग भी हैं जिन्होंने इस स्थापना को, यानी कि जो राम राज्य की स्थापना हो रही है, या ये कहें जो प्राण प्रतिष्ठा का दिवस था, उसको बहुत ही जोर शोरों से मनाया भी है। परंतु जो धूर्त लोग हैं, जिनके दिमाग में ही एक ही किताब घूमती रहती है, वही इस तरह के कृत्य करते हैं और फिर उनका खामियाजा सरकारें उन्हें देती भी हैं। आप सब मेरी बात से कितने सहमत हैं, कृपया करके अपने विचार कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।